दो के लिए मोदिजुन बच्चों आज का मारा सब्जर कौन था इंग्लीश और आज हम क्या सीखेंगे आज हम क्या करेंगे रिविजन करेंगे बच्रों मैंने इंग्लिश में आपको अपतर क्या सिखाया है अप्रेइल मन्त में जून मन्त में एसे लेकर जाए तक कैपिटल लैटर्स और अब हम स्माल लैटर्स सीख रहे हैं फिलिन दा मिसिंग लैटर्स भी मैंने बताया हैं है ना तो आज हम इसी से रिलेटर्स रिवीजन करेंगे हम रिवीजन क्यों करेंगे क्योंकि थोड़े दिन में आपकी टेस्ट ऑनलाइन टेस्ट स्टार्ट होने वाले हैं इसलिए आज हम revision करेंगे तार कि जो भी मैं आपसे question करूंगी या question पूछूंगी आपको उनकी practice हो जाए revision में मैं आपको ये बताऊंगी कि मैं आपसे किस तरीके से question करूंगी और आप मुझे किस तरीके से उनका answer का reply करेंगी आपने start करते हैं आप लोग blackboard की तरफ देखना मैं पहले आपसे ये पूछूंगी कि बच्चों मुझे A से लेकर J तक ABCD सुनाईए तो आप लोग क्या बोलोगे कैसे बोलोगे इस answer A, B, C, D, E, F, G, H, I, J मैंने किसी भी बच्चे से पूछा कि मुझे A से लेकर J तक alphabets बोलके बताईए तो आप लोग ऐसे बोलोगे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J ओके तो ये आपके alphabets हो गए फिर मैं किसी बच्चे से पूछूंगी कि A से लेकर K तक बोल के बताईए तो आप लोग क्या बोलोगे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K ओके ये तो मैंने आपको के बल एक्जाम्पल दिये कि मैं A से लेकर J तक भी बूछ सकती हूँ A से लेकर K तक भी बूछ सकती हूँ या A से लेकर O तक तो आपको A से लेकर O तक ABCD बोलनी है जैसे कैसे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O तो ये कहां तक हुआ तक मैंने आपको क्वेशन किया किया था आपको फिर से सुनना A से लेकर O तक मुझे अलफाबेट सुनाई है तो आपको A से लेकर O तक ABCD बोलेंगे कैसे बोलेंगे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O ओके तो ऐसा हमारा ये क्वेशन बनेगा पर नेक्स अने गस्तार मेंटस था धैर महं किसी भी बच्चे से कुई भी क्वेशन कर सकते हूं कि A से लेकर S तक सुनाई है A से लेकर T तक सुनाये यer A से लेकर M तकल्फाबेट सुनाई है या मैं पूरे भी alphabets पूछ सकते हूँ क्योंकि मैंने आपको A to Z alphabets पूरे बताया है तो मैं किसी भी बच्चे से ये भी पूछ सकते हूँ कि आप मुझे A से लेकर J तक alphabets सुनाई है तो आपको पूरी ABCD बोलनी है तो आप वो कैसे बोलोगे A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, U, V, W, X, Y, and Z तो ये आपको पूरी ABCD का बोलोगे आप लोग जब मैं आपसे question ऐसा करूंगी कि A से लेकर J तक मुझे पूरे alphabets सुनाई है तब आप मुझे A से लेकर J तक पूरे alphabets बताओगे फिर अगर मैं आप से पूछने हूँ कि मुझे मैंने बीच में से किसी से पूछा किसी भी स्टुडेंट से कि मुझे A से लेकर के तर alphabets बताओगे तो आप मुझे A से लेकर के तक ही है alphabets बताओगे फिर मैंने किसी स्टुडेंट से पूछा कि मुझे A से लेकर J तक alphabets बताओगे तो आप मुझे G तक alphabets सुनाओगे फिर मैंने की सगी और स्टुडेंट से पुछा मुझे A से लेकर P तक alphabets सुनाओगे तो आप मुझे A से लेकर P तक alphabets सुनाओगे ओके स्टुडेंट्स ख्लियर हुआ उपको यह सब फिर में हमारा नेक्स्ट टोपिक क्या रहे गर समें वार्ट कम्स लेटर आप्टर वार्ट कम्स लेटर विफोर ओके तो हमारा नेक्स्ट टोपिक है वार्ट कम्स लेटर आप्टर कि किसके बाद में कौन सा लेटर आता है तो जैसे मैंने आपसे क्वेशन किया बच्चों किसी से भी मैंने वेशन पुछा कि बच्चों A के बाद में कौन सा लेटर आता है तो आप मुझे क्या रिप्लाइ करोगे मैं A के बाद में B आता है तो मैं अंसर आपको क्या क्या रिप्लाइ करोगे आप B B A4Apple आता है तो आप क्या बोरोगे B4Ball आता है D के बाद में काुँसा लेटर आता है students ऐसे मैंने question किया तो आप लोग क्या answer करोगे मैं B क्या answer करूगे मैं B की आता है E मैं दुबारा repeat करी रिए हम बच्न D4Dog के बाद में कौन सा लेटर आता है, तो आप लोग बोलोगे, मैं D for dog के बार में E for elephant आता है, फिर हमने next letter लिया, बच्चों G for grass के बार में कौन सा लेटर आता है, मैंने आपसे पूछा, किसी भी student से मैं पूछ सकती हूँ बीच में से, कि बच्चों G for grass के बार में एचभुर 拂 है हैं आता है उकीнем हैं फिर एक ओर एकजम्पल लेते हैं मैंने पूछा बीच में किसी भी लेटरी के बारे में आपसे बीच से मीँ हुख सकती हों कि बच्यो मैं वाइफ और यार के बार में कौन सा लेटर रहता है मुच्छों Y4 यार के बार में तो आप क्या रिप्लाई करोगे कि मैं Y4 यार के बार में Z4 Zebra आता है ओकी आपको दिख रहे है Z4 Zebra ओकी तो ऐसे मैं कोई भी लेटर के बार में पूछ सकती हूँ जैसे मैंने पूछा F4 Fish के बाद में क्या आता है तो आप लोग रिप्लाई करोगे F4 Fish के बाद में G4 Grabs आता है मैंने पूछा S4 Shift के बाद में क्या आता है तो आप लोग रिप्लाई करोगे S4 Shift के बाद में T4 Tiger आता है मैं ऐसे क्वेशन आपसे टेस्ट में पुछूंगी इसलिए आपको इनकी घर पे प्रैक्टिस करनी है फिर हमारा next topic है what comes letter before ये तो उन्हें क्या पढ़ाता कि इसके बाद में कौन सा letter आता है इसमें क्या आएगा what comes letter before कि पहले कौन सा letter आता है तो आप एक बड़ एक्जामपल देखना जैसे मैंने पूछा आपसे कि बच्चों C से पहले कौन कौन सा letter आता है कौन से कौन सा letter आता है तो आप इसके लिए आपको क्या बोलना पढ़ेगा C तक A भी सिड़ी बोलने पढ़ेगी A, B, C तो मैंने C से पहले क्या बोला A बोला और B बोला तो आप मुझे क्या reply करोगी कि मैं C से पहले A for apple आता है and B for ball आता है फिर मैंने नेक्स एक्जामपर लिया मैं बीच में से कहीं से भी letter को पूछ सकती हूं कि E for elephant से पहले कौन सा letter आता है तो आप लोगों को E तक A, B, C, D, E तो E से पहले हमारा कौन सा letter आया D है ना फिर नेक्स है हमारा S से पहले कौन सा letter आता है तो S से पहले हमारा कौन सा letter आता है तो ये एक्जामपल लेगी तो S तक आपको A, B, C, D, E, F, G, H I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S तो S से पहले हमारा कौन सा letter आता है स्टूनेंट्स R तो S से पहले कौन सा letter आता है हमारा R तो आप लोग मुझे क्या reply करोगी कि मैं S से पहले R आता है ओकी एक बार आप लोग फिर से देखना मैंने आपसे एक question किया what comes letter before यह हमारा question है तो इसमें मैं क्या पुछोंगी आपसे कि बच्चो इस letter से पहले कौन सा letter आता है तो मैंने आपसे पुछा कि B से पहले कौन सा letter आता है तो आप answer करोगे A मैंने अगर आपको बीच में से पुछा S से पहले कौन सा letter आता है तो आप लोग अंसर करोगे D ऐसे ही मैंने पूछा कि बच्चो यू हूँ, V से पहले कौन सा लेटर आता है तो आप लोग अंसर क्या करोगे V से पहले कौन सा लेटर आता है V से पहले U So students, ऐसे ही आपको online test के लिए घर पे इन सब की practice करने है, A to Z आपको अच्छे से पहले कौन सा लेटर आता है यह सब मैं आपसे online test में पूछ हूँ नहीं तो आपको इन सब की घर पे practice करने है I hope आपको यह समझ में आ गया है मैंने फिल्न दा मिसिंग लेटर भी आपको सिखाए है तो आपको उसको अच्छे से उसकी practice करना तो आपको after or before letters भी आ जाएंगे Okay students, thank you